नमस्कार दोस्तों PSSM BLESSINGS परिवार से मैं मिशा गुप्ता, पुस्तक Rukmani Aur Kaalchakra ka Pher के अध्याय छः और ऑडियो पंद्रह में अम्बा के जाने के बाद सुजाता की कहानी को आगे बढ़ाती हूँ। कई सप्ताह बीत गए, अम्बा मिलने नहीं आई। मुझे आशा थी कि यह एक अच्छा संकेत है और उनके पति उनके साथ अच्छा व्यवहार कर रहे हैं, परंतु मुझे चिंता थी क्योंकि मेरे पास उनका कोई संदेश नहीं था। उनके जाने के बाद मैंने ईशान की देखभाल करने में स्वयं को व्यस्त कर लिया था और हर रात उद्धव के साथ बातचीत में उन खुशियों को साझा कर रही थी। दिन में हम अधिक से अधिक समय माता द्वारा बनाए गए सुंदर उद्यानों में बिताते थे। महिला निवास में अपने पहले दिन के दौरान मैंने उन पर अधिक ध्यान नहीं दिया था, परंतु धीरे-धीरे इस बात की सराहना करने लगी कि कैसे उन्होंने और अंजलि ने उस क्षेत्र को सुंदर बनाया था। पैदल मार्ग के किनारे कई तरह के फूल जैसे गेंदे, चमेली और कृष्ण कमल आदि फूलों की सावधानीपूर्वक देखभाल की गई थी, जो पीले, गुलाबी, बैंगनी और लाल रंग के बदलते नज़ारे प्रस्तुत करते थे। फ्रेंड्स, आप में से बहुतों को यह पता होगा कि कृष्ण कमल श्री कृष्ण का प्रिय फूल था। इसकी बाहरी पंखुड़ियाँ बैंगनी, लाल या सफ़ेद होती हैं, जिसकी संख्या करीब सौ तक होती है। इसके ऊपर पांच कली निकलती हैं। कुछ लोग इसे कौरव और पांडवों से जोड़कर देखते हैं। इन पांच कलियों के ऊपर और तीन कलियां होती हैं, जिन्हें ब्रह्मा, विष्णु, महेश का प्रतीक माना जाता है और जो केंद्र में विराजमान हैं उन्हें कृष्ण स्वरूप कहा गया है, इसलिए इसका नाम कृष्ण कमल है। कहानी पर वापस आते हुए फिर सुजाता आगे बताती हैं, मैंने कई फूलों की पहचान की क्योंकि मेरी माँ मुझे एक सार्वजनिक उद्यान में ले जाती थी जिसे माता ने द्वारका के केंद्र में बनाया था, और वह प्रत्येक फूल को इंगित करती थी और मुझको उनका नाम बताती थी। अब मैंने उनका बिछड़े हुए मित्रों की तरह अभिवादन किया। पैदल मार्ग से और नीचे कमल के सरोवर और जलधारा के पीछे छोटे संगमरमर के एक मंदिर के पास सब्जी और जड़ी बूटियों के उद्यान थे। निवास से गुजरने वाली सभी महिलाएं बारी-बारी से फूलों और सब्जियों की देखभाल करती थीं, चाहे उनकी पारिवारिक पृष्ठभूमि कुछ भी हो। यह एक ऐसी जगह थी जहां हम सभी एक साथ काम किया करते थे।
अंजलि का कहना था कि प्रकृति में उपचारात्मक ऊर्जा होती है। जितना अधिक हम मिट्टी के साथ काम करेंगे, उतनी ही जल्दी हम शारीरिक और मानसिक व्यथा से उबर पाएँगे। मैं ईशान के साथ वाटिका में टहलकर लौटी ही थी कि मेरे कमरे के बाहर मेरी भेंट सुमति से हुई। मुझे यह समझाते हुए कि एक महिला अभी आई हैं, परंतु कोई खाली बिस्तर नहीं है। उन्होंने पूछा कि क्या वह महिला और उसका पुत्र मेरे कमरे को साझा कर सकते हैं? मैं भला कैसे मना कर सकती थी? मैं वहाँ केवल एक अतिथि थी। मैंने उन्हें आश्वासन दिया, खुश होते हुए कि मैं किसी और की वैसी ही देखभाल करने में सक्षम रहूँगी जैसी अम्बा ने मेरी की थी। मैं अंजलि के शब्दों को नहीं भूली थी। ये माता की कृपा का ऋण चुकाने की यही एकमात्र पद्धति है। मैं सम्मानित अनुभव कर रही थी कि सुमति ने मुझ पर इतना विश्वास किया कि उन्होंने मुझे सेवा करने के लिए कहा। वह महिला जिनका नाम सुकन्या था, अधिकतर अपने आप में ही रहती थी। उनका छह साल का एक पुत्र था, अष्टावक्र। वह अच्छा व्यवहार करता था, परंतु अपनी माँ से लिपटा रहता था और पहले तो मुझसे और ईशान से कोई लेना देना भी नहीं रखता था। किंतु धीरे धीरे वह अपने छोटे मित्र में रुचि लेने लगा। एक दिन अष्टावक्र ने मुझसे पूछा कि ईशान के पिताजी कहाँ हैं? मैंने कहा, वे स्वर्ग में हैं। बिल्कुल मेरे पिताजी की तरह। तो ईशान भी उदास होगा ना? उसने उदास होकर पूछा। मैंने उसका हाथ पकड़ा और उसके नेत्रों में देखा और कहा, अष्टावक्र, तुम बहुत भाग्यशाली हो क्योंकि तुम अपने पिताजी को जानते थे। तुम्हें याद है कि वे कैसे दिखते थे, उनकी आवाज़ कैसी थी, वे किस तरह से तुम्हें संबोधित करते थे और तुम्हें गले लगाते थे। लेकिन ईशान के पिताजी ने उसे जन्म से पहले ही छोड़ दिया था, इसलिए उसे यह सब कुछ भी नहीं पता चलेगा। परंतु तुम्हें अपने पिताजी की यादें हमेशा रहेंगी। अष्टावक्र यह सुनकर दुखी हो गया। तो मैंने उसे समझाया कि जैसे उसके पास उसकी माँ है, वैसे ही ईशान के पास मैं हूँ। उस दिन बाद में उसकी माँ ने मुझसे पूछा कि ईशान के पिताजी को क्या हुआ था। जब मैं वहाँ बैठी सोच रही थी कि कितना साझा करना चाहिए, मुझे अंजलि के शब्द याद आ गए।
महिलाएँ यहाँ से चली जाएँगी और वे अपने परिवार से बात कर सकती हैं और इस तरह से ये बात फैल जाएगी कि तुम जीवित हो और अपने और उद्धव के बेटे के साथ महल में हो। जब तक महेंद्र जीवित है, तब तक तुम्हें खतरा रहेगा, इसलिए अपने अतीत की बात मत करना। उन्होंने कई मौक़ों पर माता के शब्दों की पुष्टि करते हुए मुझे इस तरह की सलाह दी थी। वह एक डकैती में मारे गए। मैंने सरल उत्तर दिया। मुझे खेद है बहन, मैं केवल इसलिए पूछ रही हूँ क्योंकि तुम बहुत युवा हो। मेरे पति मुझसे आयु में पर्याप्त बड़े थे और प्राकृतिक कारणों से मरे। मैं उनकी दूसरी पत्नी थी। मुझे ऐसा लगा कि तुम्हारी स्थिति अलग है और तुम्हारे पति की स्वाभाविक मृत्यु नहीं हुई थी। फिर मैंने पूछा, आपके पति के मरने के बाद पहली पत्नी का क्या हुआ? उसने स्वयं को चिता पर फेंक दिया। वे चाहते थे कि मैं भी ऐसा ही करूँ, परंतु मैंने मना कर दिया। मैं अपने बेटे को कैसे छोड़ सकती थी? वह मुझसे आयु में बड़ी थी और उनका स्वास्थ्य अच्छा नहीं था। उन्होंने मेरे पति को तीन बेटियाँ दी थीं, परंतु कोई पुत्र नहीं दिया था। बेटियाँ बड़ी हो गईं और उनका विवाह हो गया। उन्होंने पुत्र प्राप्ति की आशा से मुझसे विवाह किया था और यह बालक उनकी आँखों का तारा था। वह अष्टावक्र से बहुत प्रेम करते थे। जब वे बीमार पड़े तो उन्होंने मुझसे कहा कि मुझे उनके लिए अष्टावक्र को पालना होगा और उसे वह सारा प्रेम और प्रशिक्षण देना होगा जो वो देते। मैंने उन्हें यह वचन दिया। मैं जीवित हूँ और मेरी अभी भी जीने की इच्छा है। उनकी पहली पत्नी की बेटियों की शादियाँ उन्हें अपनी माँ से बहुत दूर ले गई थीं। उन्हें भी मेरे पति के परिवार का साथ नहीं मिला। हम दोनों ने जो कुछ भी उनके लिए किया वह पर्याप्त नहीं था। मैंने उन्हें अपनी एक पुत्री के साथ रहने के लिए कहा, परंतु यह प्रथा नहीं है। हमारे पति के बीमार होने पर वे बहुत दुखी हो गईं, इसलिए उनकी इच्छा थी वे अपना जीवन समाप्त कर लें। यह एक दुख की बात थी। मैंने उन्हें रोकने का पूरा प्रयास किया था। बातों के इस आदान प्रदान ने हमें जोड़ दिया, परंतु अम्बा के साथ जो मेरा जुड़ाव था वैसा नहीं। मुझे सुकन्या की देखभाल करनी थी, भले ही वे मुझसे बड़ी थीं, और इस ज़िम्मेदारी ने मुझे यह अनुभव करने में सहायता की कि इस छिपे हुए अभयारण्य में मेरे लिए एक जगह है। यह दुनिया द्वारका के बाकी हिस्सों से दूर है। एक सेवा थी जो मैं यहाँ प्रदान करती थी।
कुछ सप्ताह बाद अंजलि सुकन्या से मिलने आई। उन्होंने उन्हें बताया कि माता ने सुकन्या के भाई के घर में उन्हें एक सुरक्षित स्थान दिया है। सुकन्या हैरान रह गई कि उसके पति के परिवार ने इसे स्वीकार कर लिया है। अंजलि हँसी, मानो कह रही हो कि क्या तुम माता की शक्ति को नहीं जानती? सुकन्या के यहाँ पर आने के बाद उसके पति के परिवार वालों ने अपने पोते की वापसी की मांग की। मंत्रियों ने आदरपूर्वक सुना और कहा कि वह इस विषय में श्री कृष्ण से परामर्श करेंगे। माता ने तब तक कदम रखा और श्री कृष्ण से कहा कि कोई भी बच्चा अपनी माँ से अलग नहीं होना चाहिए। श्री कृष्ण राजी हुए और इस निर्णय की घोषणा की। परिवार ने विरोध किया, परंतु माता ने पहले ही उसके और अष्टावक्र की शरण लेने के लिए उसके भाई से संपर्क कर लिया था, जो सुजाता की सहायता करने के लिए बहुत उत्सुक थे। श्री कृष्ण ने उसके पति के परिवार से कहा कि यदि उन्होंने रुक्मणी द्वारा प्रदान की गई व्यवस्था को स्वीकार कर लिया तो उन्हें माँ की उपस्थिति में अष्टावक्र को देखने की अनुमति दी जाएगी। इसलिए उन्होंने बहुत ही अनिच्छा से इसे स्वीकार कर लिया और मामला सुलझ गया। सुकन्या का भाई कुछ दिनों में उसे लेने आ रहा था। सुकन्या प्रसन्न थी, किंतु जब जाने का समय आया तो वह मेरे सामने खड़ी हुई और हिचकिचाते हुए बोली, मुझे नहीं पता कि मेरे लिए क्या प्रतीक्षा कर रहा है। मुझे राहत मिली है, परंतु मुझे शांति और सुंदरता की इस जगह को छोड़ने का भी बहुत दुख है। मेरा हृदय यहाँ बस गया है और मेरे पति की मृत्यु का दुख दूर हो गया है। ऐसा कैसे हो सकता है सुजाता? मेरा दुख इतनी जल्दी कैसे दूर हो सकता है? नहीं पता सुकन्या, तुम इस जगह के बारे में सही हो। माता ने शांति और सुंदरता की दुनिया बनाई है, जो बाहर उपस्थित दुनिया से बहुत अलग है। देखभाल और प्रेम के अतिरिक्त यहाँ कुछ नहीं है और मुझे विश्वास है कि यह स्वयं माता से आता है। एक ठहराव के बाद मैंने जोड़ा, आप बहुत भाग्यशाली हैं कि आपके पास एक भाई है जो आपको और आपके बच्चे को ले जाएँगे। यह वास्तव में एक आशीर्वाद है। तुम सही कह रही हो सुजाता, मैं भाग्यशाली हूँ कि मेरा भाई हमें ले जाएगा। मैंने अष्टावक्र को गले लगा लिया और कहा, अपने पिताजी को हमेशा याद रखना, यह तुम्हारी माँ की बाहों के माध्यम से तुमसे प्रेम करेंगे। एक बार फिर मेरे कमरे में एक खाली बिस्तर था और ईशान और मैं एक बार फिर एकांत में थे।
कई महीने बीत गए। अब मैं गलियारों में घूमती और दूसरी महिलाओं की जांच करती थी, उनकी आवश्यकताओं के बारे में पूछताछ करती थी। मैं अपने ऊपर होने वाले बदलाव को अनुभव कर रही थी। अम्बा के जाने के बाद से मैं अकेली रहना चाहती थी और वहाँ रहने वाली अन्य महिलाओं के साथ बहुत कम बातचीत करती थी, परंतु अब अब मैंने किसी भी तरह का साथ चाहा। एक दिन मैंने देखा कि हर कोई उत्तेजित अवस्था में था। मैंने सुमति के पास जाकर इसका कारण पूछा। माता आ रही हैं। वह समय समय पर हम सभी को वाटिका में कमल के सरोवर के पास अपने साथ इकट्ठा होने के लिए आमंत्रित करती हैं और कहानियाँ साझा करती हैं, जो कभी-कभी अपने जीवन के बारे में, परंतु अधिकतर श्री कृष्ण के बारे में होती हैं। उन्हें ऐसा किए हुए पर्याप्त समय हो गया है और जब वह ऐसा करती हैं तो उन्हें बहुत प्रसन्नता होती है। जब माता उन कहानियों को बताती हैं तो वह हमें अपनी दुनिया में ले जाती हैं और यह एक अनूठा अनुभव होता है। मित्रों, क्या आप रुक्मणी जी के बचपन की कहानियाँ जानने के लिए उत्सुक हैं? मैं तो बहुत उत्सुक हूँ। तो सुनेंगे अगली कड़ी में। तब तक के लिए खुश रहें, मुस्कुराते रहें। धन्यवाद।